कई जगह देखा गया है क्या कि जो छज्जा हम बनाते हैं अपने घर में, तो छज्जा बनाने के टाइम में हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। आगे चल के छज्जा वहाँ से या तो झुक जाता है नीचे, या उसमें क्रैक देखने को मिल मिलता है, या कई जगह ऐसा देखा गया है कि छज्जा बिल्कुल ही गिर जाता है नीचे। अब जो ये छज्जा कह लें या फिर बालकनी कह लें, आजकल ज़मीन का कीमत इतना ज़्यादा है तो हम क्या करते हैं कि अपने जो बाहर नीचे तो हम रोड छोड़ देते हैं, लेकिन बाहर के साइड में तीन फीट, चार फीट, पाँच फीट, कहीं कहीं पे देखा जाता है लोग छः छः सात सात फीट के छज्जे निकाल लेते हैं और फिर उसको ऊपर में जाके फिर उस पर अपना एक रूम बढ़ा देते हैं, किचन बढ़ा देते हैं, टॉयलेट बढ़ा देते हैं, उसको स्पेस में यूज कर लेते हैं ताकि ऊपर का जो उनका एरिया है, एरिया बढ़ जाए। तो दोस्तों अगर आप इतना बड़ा छज्जा तीन फीट से ज़्यादा छज्जा निकालते हैं, नॉर्मल छज्जे की साइज़ तो डेढ़ से दो फीट होती है, लेकिन नॉर्मल साइज़ से ज़्यादा तीन फीट, चार फीट, पाँच फीट छज्जा निकालते हैं तो उसमें स्टील बांधने का सही तरीका क्या होना चाहिए, कैसे बांधना है, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। उसमें बीम में स्टील कितना देना है, बीम में शटरिंग कब खोलना है, और क्या क्या सावधानियाँ बरतनी है, सब कुछ। अब जैसे देखिए यहाँ जो ये छज्जा दिया गया है ये चार फीट है। ये हमारा जो मेन वाल आप देख रहे हैं नीचे जो हमारा जो पिलर आपको दिखाई दे रहा है, ये हमारा बिल्डिंग का लास्ट छोर है। अब यहाँ से अब ये जो छज्जा है आप देखिए यहाँ पे मैं आपको बीम दिखा रहा हूँ। अब ये जो बीम है जो हमारा फ्रंट बीम था, तो इसमें बारह एम एम का टॉप में आपको दो स्टील दिखाई दे रहा होगा और नीचे बारह एम एम का तीन स्टील है। और ये साइड का जो छज्जे का यहाँ पे क्या है कि ये जो बीम दिया गया है ये ये भी दीवार पे ही बीम है। तो ये जो छज्जा है ये चार फीट आगे निकाला गया है। अब ये जो चार फीट छज्जा आगे निकाला गया है तो इतना बड़ा छज्जा निकालने के लिए हमें क्या है कि इसमें स्टील जो है, स्टील सही से अगर आप नहीं बांधेंगे तो वाकई बात है आपका छज्जा नीचे डिफ्लेक्ट होगा और नीचे झुकेगा। अब जो इसमें स्टील बांधना है दोस्तों, देखिए सबसे पहले इसमें मैं स्लैब के बारे में बात कर रहा हूँ। ये पीछे से स्टील आया हुआ है, आप ध्यान दीजिएगा। जो हम हमारा पीछे कमरा है जहाँ से हम स्लैब अपना जो पीछे हमने जो छत के लिए स्टील बांधा है, टेन एम एम का स्टील वहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, दस एम एम का। तो पीछे से जो हमारा कमरा है आप देखिए काफ़ी पीछे से वो चलता हुआ स्टील ये आ रहा। और ये देखिए ये बीम के नीचे से होता हुआ गया, ठीक है। एक जो ये क्रैंक बार वाला जो स्टील है जो बेडरूम में क्रैंक बार दे रहे थे वो देखिए बीम के ऊपर से जा रहा है और ये बीम के नीचे से एक जा रहा था, यानी एक नीचे से जा रहा है एक ऊपर से जा रहा है। ऐसे ही देखिए यहाँ जो ये वहाँ छत में भी नीचे से ही आ रहा था, तो ये यहाँ पे भी बीम के जो टॉप स्टील है उसके नीचे से जा रहा है और ये पूरा छज्जे पे जहाँ हमारा लास्ट छोड़ है चार फीट का वहाँ तक लिया गया है। फिर इसके बाद वाला जो छत में क्रैंक क्रैंक बार दिया गया था वो क्या हो रहा है कि हमारे बीम का जो टॉप लेवल है, टॉप स्टील, उसके ऊपर से पास करते हुए और पूरा छज्जे पे जा रहा है। यानी कि ऐसी आपको नहीं करना है कि जो जितना बड़ा आपका छज्जा है, जैसे यहाँ पे बीम है तो क्या किया कि सिर्फ बीम के पास से वहाँ पे टुकड़ा काट काट के चार फीट का तीन फीट का जितना बड़ा छज्जा है सिर्फ वहीं से बीम से ही बांध रहे हैं। अगर वैसा बांधेंगे तो कभी ना कभी आपके छज्जे में दिक्कत आ सकती है। फिर अगर उस छज्जे पे आप दीवार बनाते हैं, वहाँ पे आप अगर कमरे में यूज करते हैं, वहाँ पे अगर आप बाथरूम बनाते हैं, किचन बनाते हैं, तो लोड क्या है, डेड लोड वहाँ रहेगा, फिर लाइव लोड भी रहेगा, तो वो दिक्कत हो सकता है। इसलिए आपको जो स्टील इसमें बांधना है वो पीछे से ही लाना है। जितना पीछे से आपका चाहे बीम का हो चाहे छत का हो, चाहे अगर पीछे कमरा है, छज्जे के पीछे बीम है, तो वो कंटिन्यू आप उसको करना है। आ, तो ये आपने समझ लिया। और छज्जे में दोस्तों कभी भी आपको 10 एम एम से नीचे का स्टील नहीं बांधना है और सिंगल जाल में तो बिल्कुल नहीं देना है। बहुत लोग क्या करते हैं, सिर्फ सिंगल जाल एक जैसे कि हॉरिजेंटल एक वर्टिकल, मतलब एक आड़ा और एक तिरछा, जैसे मैं यहाँ मैं आपको फ़ोटो में दिखा रहा हूँ, सिंगल जाल बांध देते हैं, छोड़ देते हैं, कहते हैं कि छज्जे पे वजन लोड क्या है, ठीक है, वो उसको हल्के में लेते हैं, लेकिन आगे चल के फिर उसको उस पर लोड वो खुद डालते हैं, तो उसी टाइम में छज्जे में क्रैक आता है। तो छज्जे में जैसे हम छत में अपना डबल जाल में स्टील बांध रहे हैं, वैसे भी छत छज्जे में ही भी आपको वही काम करना है। डबल जाल में आपको बांधनी है। जो क्रैंक बार का स्टील था वो बीम के ऊपर ऊपर लाना है, जो क्रैंक बार के साइड वाली जो स्टील है बेडरूम में, वो बीम के जो टॉप स्टील होता है उसके नीचे से लेके पूरे छज्जे के लास्ट पॉइंट तक ले जानी है। अब अगली इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो ये रखनी है कि जो बीम होता है, बीम कभी भी जैसे हम नॉर्मल अपने स्लैब के लिए जो बीम देते हैं तो उसमें क्या करते हैं कि जो बॉटम का स्टील होता है वो ज़्यादा रखते हैं, टॉप का जो है कम रखते हैं, क्योंकि वहाँ जो टेंशन होता है हमारा सबसे ज़्यादा नीचे में होता है, कंप्रेशन मेंबर ऊपर में होता है, ठीक है। तो वहाँ हम स्टील क्या करते हैं, नीचे ज़्यादा देते हैं और टॉप में कम रखते हैं, या फिर कभी-कभी देखा जाता है कि दोनों जगह बराबर रखा जाता है। अगर तीन स्टील आप टॉप में दे रहे हैं तो तीन स्टील बॉटम में दे रहे हैं। लेकिन जो cantilever यानी छज्जा हमारा cantilever हो रहा है, तो cantilever के लिए जो हम बीम बांधेंगे, जो बीम आगे कंटिन्यू करेंगे, वो कभी भी आपका जो टॉप का जो लेयर होता है वो टेंशन में होता है और नीचे का जो लेयर होता है वो कंप्रेशन मेंबर में होता है। तो इसलिए जहाँ पे टेंशन मेंबर ज़्यादा होगा, जहाँ पे टेंशन जोन ज़्यादा होगा, वहाँ पे आपको स्टील ज़्यादा देना पड़ेगा। इसलिए कभी भी आप जो देखें यहाँ पे गलती हुई है, यहाँ पिलर से और पीछे से जो बीम आ रहा है सेम यही आगे कंटिन्यू किया गया है। तीन स्टील ऊपर तीन स्टील नीचे बारह एम एम का दिया गया है, जबकि होना क्या चाहिए था कि टॉप में यहाँ तीन के बदले चार स्टील होना चाहिए था और यहाँ पे बॉटम में आप यहाँ दो स्टील भी अगर दे दिया जाता तो भी चलता, क्योंकि टेंशन जोन जो ऊपर साइड में बंद रहा है। अब जैसा मैं आपको यहाँ डायग्राम में दिखा रहा हूँ कि यहाँ आप देखिएगा कि ये हमारा एक कॉलम है और कॉलम से ये आप देखिए कि यहाँ पे अधिकतर ये cantilever जो बीम बनता है तो आप देखिए कि अक्सर ऐसे भी बीम बनाया जाता है। तो इसमें क्या है, अगर हमारा पॉइंट लोड जो है अगर हमारा एक इस एंड पे लग रहा है तो वहाँ से क्या है कि ये नीचे की तरफ मुड़ेगा, जैसा आप यहाँ फ़ोटो में देख रहे हैं नीचे की तरफ मुड़ रहा है, तो जो टेंशन जोन है हमारा ज़्यादातर ऊपर बन रहा है। तो उसी टेंशन जोन को यहाँ पे रोकने के लिए हम क्या ऊपर में ज़्यादा स्टील देते हैं और कंप्रेशन जोन हमारा नीचे चला आता है तो वहाँ स्टील हम कम देते हैं, ठीक है, ये चीज़ होती है। दूसरी चीज़ ये करना है कि जहाँ पे आपका छज्जा ख़त्म हो रहा है, यानी लास्ट पॉइंट पे, जैसे चार फीट के बाद ये ख़त्म हो रहा है, देख रहे हैं कि यहाँ पे कोई बीम नहीं दिया गया है, सीधा सीधा जो sariya जा रहा है वहीं काट के उसको छोड़ दिया गया है। जबकि करना क्या चाहिए था, अगर आप वहाँ पे लटक बीम नहीं दे रहे हैं तो एक जो कंसील्ड बीम यानी हिडन बीम होता है वो आपको वहाँ पर डाल देनी है। स्लैब के बराबर ही चार स्टील दे दीजिए, वही जो उसकी मोटाई है ढाई से तीन इंच रखिए, एक बीम दे दीजिएगा तो छज्जा जो है वहाँ आपस में बंध जाएगा और सॉलिड हो जाएगा। अब अगली इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान रखनी है कि जैसे स्लैब में हम कवर ब्लॉक लगाते हैं वैसे ही छज्जे के सभी जगह पे, बीम के साइड में, बीम के नीचे, जो छज्जे के स्लैब जो छत बन रहा है उसके नीचे तो आपको बीस एम एम से लेके पच्चीस एम एम तक का कवर ब्लॉक सभी जगह लगानी है। जो कंक्रीटिंग होती है एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड का या एम ट्वेंटी ग्रेड का कंक्रीटिंग अच्छे से करनी है, उसकी मोटाई पाँच इंच की रखनी है छज्जे की। दूसरी बात ये कि उसमें प्रॉपर आपको वाइब्रेटर चलानी है और उसको प्रॉपर कम से कम बारह से चौदह दिन तक उसकी तराई करनी है, तब जाके आपका छज्जा मजबूत होगा। तो ये जो चार से पाँच इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो ध्यान रखनी है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एक और आ जाती है, जैसे कि मैं यहाँ फ़ोटो में दिखा रहा हूँ कि ये जो हमारा कैंटिलीवर जो बीम होता है, तो अक्सर लोग क्या करते हैं कि ये पॉइंट दिख रहा है आपको सबसे लास्ट वाला, यहाँ पे क्या करते हैं कि लोग जब शटरिंग खोलने का टाइम होता है बारह से चौदह दिन पे, तो यहाँ की बल्ली हटा देते हैं, यहाँ एक बल्ली लगा के छोड़ देते हैं, बाकी इधर की हटा देते हैं। वो कहते हैं कि इधर तो पिलर है, इधर थोड़ी कुछ होगा, यहाँ ये हवा में है, यहाँ से हमारा ये बीम नीचे झुक सकता है। लेकिन दोस्तों ये बहुत गलत आपका थिंकिंग है। आपको अगर नहीं पता है तो मैं बता दूं कि जो सबसे ज़्यादा लोड अभी जो है इस छज्जे पे हमारा पिलर के पास आ रहा है, यहाँ से ये झुकेगा, ये यहाँ से नहीं झुकेगा, इस साइड से, ठीक है। तो इसलिए आपको करना क्या है कि आपको जो बल्ली लगानी है वो आपको एक पिलर के पास यहाँ पे, एक उसके सेंटर में लगानी है। आप इस कॉर्नर पे अगर नहीं भी लगाते हैं तो भी चलेगा। तो जो ये बल्ली आपको रखनी है, कम से कम अगर पूरी शटरिंग खुल भी जाए तो भी यहाँ पे कम से कम बीस दिन तक रखनी है, तब जाके आपका छज्जा मजबूत होगा।